कैसे हैं आप लोग उमीद है अच्छे ही होंगे आप लोगों का एक्जाम कैसे गया मुझे कमेंट बाउक्स में जुरूर बताईएगा और सबसे बड़ी खूशी यह है कि मेरा अभी एक्जाम बहुत अच्छा गया था मैंने पेपर बहुत अच्छा दिया है और मुझे लग तो सबसे बड़ी दुख की बार यह है कि हम लोग बहुत मेहनत किया है दिन रात एक कर दिया पढ़ाय करते करते और एक हाउस वाइफ तो आपको पता ही है उनके पास कितना काम होता है घर का मैंने किया गया था कि मेरे एक्जाम मुझे पता है मेरे को एक्जाम देना है के वहarian देना देना ख़र लोगा में दिया हुए उसके बास मैंने अपने घर के जो만 तो यह थीरे इसको迷ी कि गुख ओगत है, अब मेरे को निप्टाने में लग अब यहां पर रीट के एक्जाम मुझा लोग 15-15 लाफ रूपल दे रहे थे तो यह किसके गल्दी है हम लोग के तो गल्दी नहीं है हम लोग ने जिन्दाथ इतनी महनुत करिया है फिर भी सरकार को कोई फरक्तों पड़ेगा नहीं दिन लोग उने पैसे दिया है उनका सेलेक तो सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए हमारा केविस के एक्जाम हो गया है और मेरे 26 को हुआ था आज 27 है तो ऐसा लगा है कि मतल्द सरका बोज सा उतर गया हो मेरे पुछाई नहीं करने के लिए पढ़ाई लिखाई के लिए तो आप लोग को भी ऐसा लग रहा होगा तो आ यह को मिल जाए तो आकम पढ़ाई continue रखें और पढ़ाई को मच छोड़े मैं मैं पैणने कंटीन्यूर के कहते हैं कि जो अगर अब धीरे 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 मेहनत करते हैं तो आपको उसका रेजल्ट जरूर मिलेगा आप मेहनत करना बंध ना करें अपने पढ़ाई को continue रूरा मस новoff कोई कोई react किया होय कोई reaction लेक्शन की siya Baptist कोई नोटीस दे दी कि आदुबारा होगा यह क्या होगा क्या नहीं होगा अब एक्जाम दुबारा लें गे इसके लिए हम लोगों कहीं लोस है क्योंकि पर भी तो ठिटा खा पेपर पिर लोगों ने घुमा फिरा के में अंदसाइंस की जैसे की 21 जो एक्जाम था उन लोगों को पता ही नहीं था कि रिम जिम से आने वाले हैं रिम जिम से कोश्चन दे दिया पांट से कोश्चन चर्ट तुक के हिमारते रहा गए और यू लास्ट मैं थे उनके तो अब यह जो पेपर लीक हो गया है तो इसमें नुकसान किसका है हम लोगों कहीं है जिनकी एज 40 के आसपास हो रही थी उन्होंने सचा था इस पर हम क्लियर कर लेंगे बहुत ही मेरत कर रहा होगी हो उन लोगों ने तो उन लोगों के लिए बहुत ही लोस है ना सरकार को अब इसके बारे हम चर्चा करेंगे तुटर पर आकर जोड़ देंगे कि सरकार क्या कर रही है पेपर पर लीक होता चल जा रहा है हम लोगों के गलती है हमें हमें जोब मिलेगी है नहीं मिलेगी तो आप इस पे ना बैठे के वेस पर ना बैठे आपको अच्छी तरह से बत अब सिस्टं है कि अब वो सिस्टं कार की गलती सिस्टं की यह लोग कैसे कर्वारें कैसे करिवारें जाते हैं समझ में नहीं आता कि पेपर कैसे लिख अवर यह को छोड़ते है और हम इसके बात करते हैं कि आप सूपर्टट की विकेंसी आने वाली है हम लोग उसके फोकुस करते हैं और सूपर्टट में क्या है कि आप अगर एक्जाम देते हैं एक्जाम के बाद डारेक्ट आपका जॉब लग जाएगा उसके कोई इंटर्जु नहीं है और आपका कि पैपर लीड क्या है यह प्यां में यह दो चलता ही रहेगा तो अब मैं आगे कि मेरे क्या स्ट्रेजी हो प्लोड कर रहें अब मैं इसके में चाहें तो मेरे वीडियो को आप देख सकते हैं अगर आपको अच्छा लगी तावागे शेयर कर सकते हैं ताज जिनके धरवालों ने उनको बहुत मुश्किल से एक्जाम देने के लिए भेजा और प्यारी करने के लिए प्यारी करने के लिए अगर आप मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइप घिसर कर सकते हैं और यूँ ही आप अपना मतलब प्यार देखाते थे का मेरी वीडियो पर ताकि मैं आप ऐसे मोटियो गनाते हूं धन्य